नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर शालिनी अग्रवाल और मैं सीनियर कंसल्टेंट हूँ ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी में Cloud nine hospital Patparganj East Delhi में और मेरी अपनी clinic Aaradhya mother and child care Indirapuram Shipra Sun City में है। आज हम सब बात करते हैं एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में जिसे कहते हैं यूट्राइन फाइब्रॉइड्स। बहुत सी पेशेंट्स, बहुत सी औरतें आती हैं हमारे पास, कई बार उनको कोई तकलीफ़ होती है और कई बार सिर्फ अल्ट्रासाउंड पे पता चलता है कि आ, हमारे तो बच्चेदानी में या यूट्रस में एक रसौली आई है, तो इसका क्या करना है। नाम सुनकर ही अक्सर लोग परेशान हो जाते हैं। तो आज हमने इस टॉपिक के बारे में एक छोटा सा वीडियो बनाकर इसको समझाने की कोशिश की है। सो फाइब्रॉइड्स बेसिकली एक छोटी सी एक ग्रोथ को कहते हैं। ग्रोथ यानी बढ़त, टिश्यू की बढ़त को, बिनाइन बढ़त को, यानी कि जिसमें कैंसर होने के लक्षण न के बराबर हों, उसको फाइब्रॉइड्स कहते हैं। जो यूट्रस यानी हमारी बच्चेदानी का जो टिश्यू होता है, जो मसल्स होती हैं, जब वो अपने आप एक जगह में इकट्ठा होकर बढ़ने लगती हैं तो वो फाइब्रॉइड्स को जन्म देती हैं। तो इस प्रकार के फाइब्रॉइड्स बहुत तरीके के होते हैं, बहुत साइजेस के होते हैं और डिपेंडिंग अपॉन कि यूट्रस में किस जगह पर हैं उसके हिसाब से या तो ये परेशान करते हैं या इनका होने का हमें पता ही नहीं चलता। तो छोटे से छोटे यानी कि एक दो मिलीमीटर के फाइब्रॉइड से लेकर बड़े बड़े फाइब्रॉइड्स 10, 12, 24 सेंटीमीटर इतने बड़े बड़े फाइब्रॉइड्स भी हो सकते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि कुछ फाइब्रॉइड्स परेशान करते हैं और कुछ फाइब्रॉइड्स दिक्कत ही नहीं करते, तो ये कैसा होता है? तो जैसा कि आप देखेंगे कि यूट्रस जो होती है उसकी जो दीवार होती है वो काफ़ी मोटी होती है, अबाउट वन सेंटीमीटर थिकनेस में होती है। अंदर उसके एक कैविटी होती है, यानी वो जगह जिसमें कि बच्चा आता है या जहाँ से माहवारी का ब्लड बाहर निकलता है। तो आपका फाइब्रॉइड इस कैविटी के जितने पास होगा वो फाइब्रॉइड के तंग करने के चांसेस उतने ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। तो किस तरीके से फाइब्रॉइड्स हमें पता चल सकता है, क्या-क्या दिक्कतें कर सकता है? सबसे कॉमन प्रॉब्लम जो फाइब्रॉइड्स करते हैं वो है माहवारी की दिक्कत, यानी पीरियड्स की प्रॉब्लम। पीरियड्स का ज़्यादा होना, बहुत दिनों तक चलते रहना या पीरियड्स में पेन होना, ये कॉमनेस्ट symptoms होते हैं फाइब्रॉइड्स के। तो this is so pain during periods and heavy bleeding during periods, these are two of the commonest problems जिनके साथ फाइब्रॉइड्स की परेशानी लेकर लोग हमारे पास आते हैं। और जैसा मैंने कहा कि कुछ फाइब्रॉइड्स परेशान ही नहीं करते, यानी बिल्कुल वो पड़े रहते हैं शरीर में, बनते रहते हैं, बढ़ भी जाते हैं और हमें उनका पता नहीं चलता। ऐसा यूजुअली तब होता है जब ये फाइब्रॉइड्स हमारी अंदर की कैविटी यानी अंदर की जो जगह है उससे जितना दूर होते जाएंगे, जितना बाहर की तरफ एक फाइब्रॉइड होता चला जाएगा, वो फाइब्रॉइड कम से कम दिक्कत करने वाला होगा। तो इसलिए हम इसे तीन प्रकार के मेन फाइब्रॉइड्स में विभाजित करते हैं, सब म्यूकोजल, इंट्राम्यूरल और सबसीरोजल।
सब म्यूकोजल यानी कैविटी के बिल्कुल बगल में, इंट्राम्यूरल यानी उसकी दीवार के अंदर, और सब सीरोजल यानी वो फाइब्रॉइड जो कि बाहर की तरफ है। जैसे मैंने कहा, जितना बाहर होगा उतना परेशानी करने के चांसेस कम होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि बाहर होने वाला फाइब्रॉइड परेशान नहीं कर सकता, वो भी दर्द कर सकता है। कई बार वो सडनली ट्विस्ट हो जाता है, मुड़ जाता है, घूम जाता है, या उसमें कोई ब्लीडिंग या इन्फेक्शन हो जाता है, तब वो फाइब्रॉइड्स भी परेशान करते हैं। अगर हम एक स्टडी की गई थी जिसमें ये पता लगाया था कि यदि हम 100 औरतों का अल्ट्रासाउंड करें तो कम से कम लगभग 30 से 40 औरतों में अलग-अलग विभिन्न प्रकार के फाइब्रॉइड्स निकलते हैं। तो क्या इन सारे फाइब्रॉइड्स का ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है? ऐसा नहीं है। अगर कोई फाइब्रॉइड छोटा है, पड़ा हुआ है, छोटे से मेरा मतलब से वन और टू सेंटीमीटर का है, बाहर की तरफ है, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं कर रहा, तो हम उसको एक बार को छोड़ भी सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है जो कुछ फाइब्रॉइड्स करते हैं, वो है इनफर्टिलिटी, यानी कि वो औरत को बच्चा ठहरने में दिक्कत आ सकती है बिकॉज ऑफ अ फाइब्रॉइड. ये भी उसकी पोजीशन के ऊपर निर्भर करता है, जितना वो ट्यूब्स ओरिजिनेट होने वाली जगह के पास है, यानी कॉर्नू के पास है या कैविटी के आसपास है या इवन मसल्स के अंदर है, तो इस तरह के और बहुत सारे हैं, एक ना होकर कई सारे हैं, तो इस तरह के फाइब्रॉइड्स भी बच्चा ठहरने में दिक्कत कर सकते हैं। कई बार जब फाइब्रॉइड्स बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो यूरिन ठीक से नहीं पास हो पाती, या पेशेंट को लैट्रिन पास करने में या मोशन पास करने में बहुत दिक्कतें होती हैं, दर्द होता है। तो these are the common problems. तो इसका ट्रीटमेंट भी इसी पे डिपेंड करता है कि ये कितना बड़ा है, कहाँ पर है और ये दिक्कत क्या कर रहा है, उसके ऊपर निर्भर करता है कि हम इसको आगे कैसे ट्रीट करेंगे। अपने आप तो ये गायब नहीं होते, हाँ मीनोपॉज होने के बाद कुछ हद तक शायद छोटे हो जाएं या श्रिंक हो जाएं, पर जिस वक्त तक वुमन की रिप्रोडक्टिव एज चल रही होती है, यानी वो उम्र जिसमें वो माँ बन सकती है, हर ट्वेंटीज़, थर्टीज़ एंड फोर्टीज़, उस उम्र में स्पेशली इंपॉर्टेंट होता है इनकी देखभाल करना। तो तीन मेन ट्रीटमेंट हैं, एक सिम्टोमेटिक, एक मेडिकल और एक सर्जिकल। सिम्टोमेटिक मतलब कि एक छोटा सा फाइब्रॉइड है, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं कर रहा, हल्की फुल्की ब्लीडिंग ज़्यादा है, तो केवल ब्लीडिंग कंट्रोल करने की दवाइयों से भी कभी-कभी हम उसको मैनेज कर सकते हैं। दूसरा ट्रीटमेंट आता है मेडिकल, यानी स्पेसिफिक दवाइयाँ फाइब्रॉइड को घुलाने की। यहाँ मैं ये कहना चाहूँगी कि फाइब्रॉइड को घुलाने की दवाइयाँ बहुत कम हैं और कुछ एक या दो ही हैं जो अभी मार्केट में नहीं आई हैं और एक्सपेंसिव भी हैं और इनके अपने अलग-अलग तरीके के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। इसलिए ये दवाइयाँ केवल वहाँ इस्तेमाल की जाती हैं जहाँ पर एक औरत अपने यूट्रस को प्रिजर्व करना चाहती है, इतना बड़ा आ, मतलब वो निकलवाना नहीं चाहती, या हम उसे निकाल नहीं सकते, या उसे बच्चा चाहिए, या कोई इस तरह की स्टेज होती है, तब हम मेडिसिन्स का इस्तेमाल करते हैं। Most of the times fibroid का मैनेजमेंट दो ही तरीके से किया जाता है। एक, या तो हम सिम्टोमेटिक कुछ दवाइयाँ देते हैं जिससे ब्लीडिंग वगैरह कंट्रोल में आ जाए, और सेकंड है इसको रिमूव करना। अक्सर पेशेंट्स का कॉमन सवाल यही होता है कि मैम क्या कोई दवाई नहीं है इसे घुलाने की। जैसा मैंने आपको अभी बताया, दवाइयाँ हैं, लेकिन एक दो दवाई हैं जो कि बहुत नई हैं और उनके भी अपने साइड इफ़ेक्ट्स हैं, और वो भी बहुत एक्सेसिव तरीके से कारगर हों ऐसा नहीं है। शायद थोड़ा सा साइज़ छोटा कर देंगी, परंतु पूरी तरह से वो इसको ख़त्म करने में सक्षम अभी भी नहीं है। तो जिन लोगों को ज़्यादा दिक्कत है, आप अपने फोर्टीज़ में हैं, आप अपनी फैमिली कंप्लीट कर चुके हैं, आपको फाइब्रॉइड्स के कारण ज़्यादा दिक्कत है, ब्लीड बहुत कर रहे हो, शरीर में खून की कमी आ गई है, तो ऐसे केसेस में इस तरह के यूट्रस को ही निकलवाना बेहतर रहता है। यहाँ पर एक सवाल और आता है अक्सर पेशेंट्स का कि मैडम क्या यूट्रस को निकलवाना ज़रूरी है या केवल हम फाइब्रॉइड को निकाल सकते हैं? तो आ, आ, दोनों अलग-अलग तरीके के ऑपरेशन होते हैं। फाइब्रॉइड को निकालने वाले ऑपरेशन को Myomectomy कहते हैं और यूट्रस को निकालने वाले ऑपरेशन को Hysterectomy कहते हैं। यूट्रस को निकालने का ऑपरेशन टेक्निकली ज़्यादा आसान होता है, उसमें ब्लीडिंग होते रहने के चांस, ब्लीडिंग सर्जरी के दौरान ब्लीडिंग होने के या प्रॉब्लम्स होने के चांसेस कम होते हैं। तो अगर तो यूट्रस की ज़रूरत नहीं है और ये ज़्यादा दिक्कत कर रहा है, साइज़ बहुत बड़ा हो गया है, पेशाब में, यूरिन में, मोशन करने में दिक्कतें कर रहा है, पेशेंट को पेन है, दवाइयों से कंट्रोल नहीं हो रही है ब्लीडिंग, तो यूट्रस को निकाल देना ही प्रेफर किया जाता है। परंतु मान लीजिए कोई औरत है जो अपने ट्वेंटीज़ में या थर्टीज़ में है, बहुत बड़ा फाइब्रॉइड है, बच्चा उसके कारण नहीं ठहर पा रहा या उसको दर्द है या वो किसी भी रीज़न से अपना यूट्रस नहीं निकलवाना चाहती, तो हम केवल फाइब्रॉइड को निकालने की कोशिश करते हैं। फाइब्रॉइड को निकालने के ऑपरेशन को जैसा मैंने कहा कि Myomectomy कहते हैं। इसमें यूट्रस के ऊपर चीरा लगता है, फाइब्रॉइड को निकाला जाता है और वापस उस जगह को सिल दिया जाता है। तो आ, क्योंकि बहुत तरीके के फाइब्रॉइड्स होते हैं, एक ही यूट्रस के अंदर कई बार बहुत सारे फाइब्रॉइड्स होते हैं, तो कई बार हमें एक से अधिक चीरे लगाने पड़ते हैं। ऐसे में यूट्रस भी थोड़ा कमज़ोर होता है, होने वाली आगे प्रेगनेंसीज़ में भी कभी-कभी इसके कारण दिक्कतें आती हैं। तो Myomectomy का ऑपरेशन बहुत सोच के किया जाता है। इसमें थोड़ा सा ब्लीडिंग के चांसेस बढ़े रहते हैं, परंतु वो औरतें जिनको बच्चा नहीं ठहर रहा है या यूट्रस रखना है किसी भी कारण से, उनमें हम Myomectomy करना प्रेफर करते हैं। तो सब मिलाकर, कुल मिलाकर बात ये हुई कि अगर आपके अल्ट्रासाउंड में फाइब्रॉइड नज़र आता है या आपको स्पेसिफिकली फाइब्रॉइड पता चला है अल्ट्रासाउंड कराने के कारण क्योंकि आपको कुछ दिक्कतें थी, तो इसका आगे मैनेजमेंट कैसे करना है ये आप और आपके डॉक्टर मिलकर ही डिसाइड कर सकते हैं कि ये कितनी दिक्कतें कर रहा है और इससे क्या-क्या परेशानियां हैं, आपको आगे बच्चे चाहिए या नहीं चाहिए, ब्लीडिंग के कितने इश्यूज़ हैं या नहीं हैं। तो बस इतना ही कहना चाहूँगी आज मैं फाइब्रॉइड्स के बारे में। Thank you.